Hello everyone, this is Diksha Rathore and welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे जो बहुत इंपॉर्टेंट है, आपके साइकोलॉजी और child development से रिलेटेड है, आपके सभी टेट एग्जाम में पूछे जाते हैं। सो वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो क्वेश्चन जो है, मनोवैज्ञानिकों के अनुसार निम्नलिखित में से किस विधि द्वारा मूल प्रवृत्तियों में परिवर्तन लाया जा सकता है? सहसंबंध, मार्गांतरीकरण, विलयन या नवीनीकरण। तो यहाँ आंसर क्या सही हो जाएगा, आप वीडियो को पॉज कर लीजिए, आंसर्स को देखिए ध्यान से, और आंसर राइट हो जाएगा यहाँ पर सेकंड आंसर, मार्गांतरीकरण। ठीक है, बी आंसर सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खिलौनों की आयु कहा जाता है? शैशवावस्था, पूर्व बाल्यावस्था, उत्तर बाल्यावस्था या ये सभी। तो खिलौनों की आयु, टॉय ऑफ एज जो है, ये किसे, किस अवस्था को कहा जाता है? तो ये पूर्व बाल्यावस्था को कहा जाता है, जो तीन से छः वर्ष की अवस्था होती है। क्लियर, बी आंसर सही है। निम्नलिखित में से कौन सा एक माध्यमिक विद्यालय की कक्षा कक्ष में शिक्षक की भूमिका का सर्वोत्तम या उचित वर्णन करता है? व्याख्यान देने के लिए पॉइंट प्रेजेंटेशन का प्रयोग करना, बहुप्रेक्ष्य को निरुत्साहित करना तथा एक आयामी परिप्रेक्ष्य पर केंद्रीभूत होना, चर्चाओं के अवसर उपलब्ध कराना या प्रथम स्थान के लिए शिक्षार्थियों को आपस में प्रतिस्पर्धा के लिए बढ़ावा देना। तो आंसर क्या सही हो जाएगा यहाँ पर? 243 में आंसर राइट है, वो है हमारा सी आंसर, चर्चाओं के अवसर उपलब्ध कराना, क्योंकि पॉजिटिव में पूछा था ना, तो थर्ड आंसर सही है। बच्चों के अधिगम को सुगम बनाने के लिए अध्यापक को एक अच्छे कक्षाई परिवेश का सृजन करने की आवश्यकता है। इस प्रकार के अधिगम परिवेश बनाने के लिए आ, बनाने के लिए दिए गए कथनों में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? शिक्षकों के अनुसार कार्य करना, बच्चे की स्वीकृति, शिक्षक का सकारात्मक रुख या बच्चे के प्रयासों का अनुमोदन। तो आंसर क्या राइट होगा 244 में? तो आंसर सही है, जो सत्य नहीं है, नेगेटिव का चुनाव करना था, शिक्षकों के अनुसार कार्य करना, ये कथन सत्य नहीं है। ए आंसर सही है। छात्र स्वाभाविक रूप से प्रेरित प्रेरित होते हैं सरल कार्य की खोज के लिए, नवीनता का पता लगाने के लिए, सतत संघर्ष करने के लिए या गलतियां करने के लिए। तो छात्र स्वाभाविक रूप से प्रेरित होते हैं, आंसर राइट हो जाएगा यहाँ पर हमारा नवीनता का पता लगाने के लिए। ठीक है, नई नई बातों को जानने के लिए, नई नई खोज करने के लिए, है ना, इनोवेशन का पता लगाने के लिए। तो बी आंसर सही है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से डैश को छोड़कर सभी बुद्धिमत्ता परीक्षण के उदाहरण हैं। स्टैनफोर्ड बिने, वेक्सलर बिने, बेल स्केल्स या रोशार्क का परीक्षण।
तो एक को छोड़कर सभी बुद्धिमत्ता यानी इंटेलिजेंट टेस्ट के एग्जाम्पल हैं। आंसर सही हो जाएगा वो है बेल स्केल्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बच्चों की गलतियों के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? बच्चे गलतियां तब करते हैं जब शिक्षक उदार हो और गलतियां करने पर उन्हें दंडित न करता हो। बच्चों की गलतियां शिक्षक के लिए महत्वहीन है, इसलिए उनको शिक्षकों पर ध्यान नहीं देना चाहिए, उन्हें उनको गलतियों पर ध्यान नहीं देना चाहिए। बच्चे गलतियां करते हैं क्योंकि वे लापरवाह होते हैं या बच्चों की गलतियां सीखने की प्रक्रिया का हिस्सा होती हैं। तो गलतियों के बारे में बताना है तो गलतियां जो है सीखने की प्रक्रिया का हिस्सा होती हैं। जब भी हम कुछ सीखते हैं तो गलतियां होना स्वाभाविक है, ठीक है। तो टाइम के अकॉर्डिंग गलतियां सही होने लगती हैं। तो फोर्थ आंसर सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अधिगम की प्रक्रिया में प्रेरणा जो है शिक्षार्थियों को दिशाहीन बनाती है, युवा शिक्षार्थियों के बीच सीखने की जिज्ञासा बनाती है, शिक्षार्थियों की स्मृति को तेज करती है या पुराने तथा नए ज्ञान में अंतर स्पष्ट करती है। 248 में आंसर राइट होगा वो है युवा शिक्षार्थियों के बीच जो है सीखने की जिज्ञासा बनाती है। बी आंसर यहाँ पर हमारा सही है। मानव व्यक्तित्व निम्न में से किसका परिणाम है? परवरिश और शिक्षा का, आनुवंशिकता और पर्यावरण के बीच संबंध का, केवल पर्यावरण का, केवल आनुवंशिकता का। तो मानव व्यक्तित्व निम्न में से किसका परिणाम है? तो ह्यूमन डेवलपमेंट जो है इस पर हेरिडिटी का भी इफेक्ट पड़ता है और इन्वायरमेंट का भी इफेक्ट पड़ता है, दोनों का पड़ता है। तो आंसर सही हो जाएगा बी आंसर। अभिप्रेरणा और अधिगम के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा एक कथन सही है? अधिगम तभी प्रभावी होता है जब शिक्षार्थी बाहरी पुरस्कारों का उपयोग करने से प्रेरित हो। अधिगम में प्रेरणा की कोई भूमिका नहीं होती। अधिगम केवल तभी प्रभावी होता है जब शिक्षार्थियों में भीतरी प्रेरणा हो, सीखने की अंतर्निहित इच्छा हो। या अधिगम केवल तभी प्रभावी होता है जब शिक्षार्थी के शिक्षार्थी बाहरी रूप से प्रेरित हो, बाहरी कारकों से प्रेरित हो। ठीक है, तो कौन सा कथन सही है? तो अधिगम जो है केवल तभी प्रभावी होता है जब शिक्षार्थी में भीतरी प्रेरणा यानी इंटरनली बच्चा मोटिवेटेड हो, तभी वो अच्छी तरह से सीख पाएगा। तो आंसर राइट हो जाएगा यहाँ पर सी आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अधिगम के लिए प्रथम शर्त क्या है? सीखने वाले की अभिप्रेरणा, सीखने वाले का मानसिक स्तर, सीखने वाले की बुद्धि या सीखने वाले की अभिवृत्ति। तो अधिगम के लिए प्रथम शर्त क्या है?
तो आंसर सही हो जाएगा सीखने वाले की मोटिवेशन जो है, सीखने वाले की अभिप्रेरणा, है ना। सबसे पहले तो मोटिवेशन होना ज़रूरी है इंटरनली। अधिगम के लिए द्वितीय शर्त क्या है? सीखने वाले का मानसिक स्तर, सीखने वाले की बहु अनुक्रियाएं, सीखने वाले की बुद्धि या सीखने वाले की अभिवृत्ति। तो द्वितीय शर्त क्या है सीखने के लिए? जब बच्चे को मोटिवेशन मिल जाता है और उसके अकॉर्डिंग वो मल्टी रिएक्शंस वो देता है, यानी सीखने वाले की बहु अनुक्रियाएं। बी आंसर राइट है। सीखने आ, आ, सीखने के लिए तृतीय शर्त क्या है अधिगम के लिए? जो तृतीय शर्त है, सीखने वाले का मानसिक स्तर, सीखने वाले की बुद्धि लब्धि, सीखने वाले को पुनर्बलन या सीखने वाले का मन। तो तृतीय शर्त क्या है? आंसर यहाँ पर राइट हो जाएगा सीखने वाले को रीफोर्समेंट किस तरह से दिया जा रहा है, नेगेटिव या पॉजिटिव, ये भी एक इफेक्ट करता है सीखने को। ठीक है। अधिगम के लिए चतुर्थीय शर्त क्या है? सीखने वाले का अभ्यास, सीखने वाले का घर का माहौल, सीखने वाले की बुद्धि लब्धि या सीखने वाले का मन। 254 में आंसर राइट है हमारा सीखने वाले का अभ्यास। ठीक है, कि लर्नर जो है वो कितना प्रैक्टिस कर रहा है, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अधिगम अपेक्षाकृत व्यवहार में स्थायी परिवर्तन है जो अभ्यास अथवा अनुभव के परिणाम स्वरूप होता है। यह परिभाषा किस मनोवैज्ञानिक ने दी? गेट्स ने, मार्गन ने, वुडवर्थ ने या गिलफोर्ड ने? 255 में बताना है। तो आंसर राइट हो जाएगा यहाँ पर बी आंसर मार्गन ने। बी आंसर सही है। अनुभव एवं प्रशिक्षण द्वारा व्यवहार में संशोधन ही अधिगम है, यह परिभाषा किस वैज्ञानिक ने दी है? मार्गन ने, वुडवर्थ ने, गेट्स ने या गिलफोर्ड ने? 256 में आंसर, तो आंसर सही हो जाएगा यहाँ पर सी आंसर गेट्स ने। तो सी आंसर बिल्कुल सही है। अधिगम आदतों, ज्ञान और अभिवृत्तियों का अर्जन है, यह परिभाषा किस वैज्ञानिक ने दी है? मार्गन ने, क्रो एंड क्रो ने, वुडवर्थ ने या गिलफोर्ड ने? 257 में आंसर राइट है क्रो एंड क्रो ने। बी आंसर राइट है। व्यवहार के कारण व्यवहार परिवर्तन अधिगम है, यह परिभाषा किस वैज्ञानिक ने दी है? व्यवहार के कारण व्यवहार परिवर्तन जो है अधिगम है, ये परिभाषा दी है ये दी है गिलफोर्ड ने। सी आंसर सही है। और एक बार डियर जो भी स्टूडेंट क्लास में आता है सबसे पहले उसको करना क्या है, वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए हर ग्रुप में, WhatsApp group, Telegram group, Telegram group, Facebook, सभी जगह आप शेयर कीजिए वीडियो को। अगला है, पूर्व निर्मित व्यवहार में अनुभव द्वारा परिवर्तन ही अधिगम है, यह परिभाषा किस वैज्ञानिक ने दी है? Colvin, Crow and Crow, Guilford या मार्गन? तो ये दी है कॉल्विन ने। ए आंसर यहाँ पर हमारा सही है। अधिगम व्यक्ति में एक परिवर्तन है जो उसके वातावरण के परिवर्तनों के अनुसरण में होता है, यह परिभाषा किस वैज्ञानिक ने दी है? Crow and Crow, Freud, Morgan या पील? तो आंसर बताइए क्या सही हो जाएगा। 260 में आंसर होगा हमारे यहाँ पर पील। ठीक है, पील ने। डी आंसर यहाँ पर हमारा सही है। निम्नलिखित में से किस वैज्ञानिक का सिद्धांत सुव्यवस्थित व्यवहार का सिद्धांत के नाम से जाना जाता है? बर्कल का, सी एल हल का, कोहलर का या मन का? हाँ जी, आंसर बताइए क्या आंसर सही होगा। 261 में आंसर राइट हो जाएगा सी एल हल। बी आंसर सही है। चेतन, अर्धचेतन तथा अचेतन किसके अंग है? चेतना के, मस्तिष्क के, शरीर के या बुद्धि के? 262 में आंसर राइट है, ये है चेतना के। ये आंसर राइट है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी पूर्व बाल्यावस्था की विशेषता नहीं है? तीन से छः वर्ष की अवस्था होती है, दल में रहने की अवस्था, अनुकरण करने की अवस्था, प्रश्न करने की अवस्था, खेलने की अवस्था। और ये क्वेश्चन बहुत सारे एग्जाम में आया है, तो इसका आंसर यहाँ पर बनता है खेलने की अवस्था। व्यक्तित्व का पहला प्रकारात्मक वर्गीकरण प्रस्तुत किया मन ने, शेल्डन ने, हिपोक्रेट्स ने या केटल ने? तो पहला प्रकारात्मक वर्गीकरण प्रस्तुत किया है हिपोक्रेट्स ने। सूझ द्वारा सीखने के सिद्धांत का प्रतिपादन किया थॉर्नडाइक, कोहलर, पैवलोव या वुडवर्थ। 265 में आंसर राइट हो जाएगा यहाँ पर। सूझ द्वारा सीखने का सिद्धांत दिया है कोहलर ने, सुल्तान नामक चिंपैंजी पर इन्होंने प्रयोग किया है। यदि एक बच्चा 16 को 61 लिखता है तथा 6 को 6 और 9 के मध्य जो है अंतर नहीं कर पाता है तो यह है दृष्टिदोष, सीखने अक्षम, मानसिक दोष या मानसिक क्षय।
आंसर सही हो जाएगा सीखने में अक्षम। व्यवहार में होने वाले स्थायी परिवर्तन जो अभ्यास के कारण होते हैं उनको कहा जाता है सीखना, लिखाना, क्रिया करना या कल्पना करना। 267 में आंसर राइट हो जाएगा यहाँ पर सीखना। ठीक है, ए आंसर यहाँ पर सही है। घनिष्ठ मित्रता की प्रवृत्ति पाई जाती है शैशवावस्था में, बाल्यावस्था में, किशोरावस्था में या उपरोक्त सभी में। तो घनिष्ठ मित्रता की प्रवृत्ति पाई जाती है किशोरावस्था में। सी आंसर सही है। चिंतन अनिवार्य रूप से है एक संज्ञानात्मक गतिविधि, मनोगतिक प्रक्रिया, मनोवैज्ञानिक परिघटना या भावात्मक व्यवहार। तो चिंतन अनिवार्य रूप से है एक क्या है? तो ये संज्ञानात्मक गतिविधि है। ए आंसर यहाँ पर सही है। इनमें से बाल विकास का सिद्धांत है विकास परिपक्वन तथा अनुभव के बीच अनुक्रिया की वजह से घटित होता है। अनुभव विकास का एकमात्र निर्धारक है। विकास प्रबलन तथा दंड के द्वारा सुनिश्चित किया जाता है या विकास प्रत्येक बच्चे की गति का सही ढंग से अनुमान लगा सकता है। तो बाल विकास का जो सिद्धांत है, आज की क्लास का लास्ट क्वेश्चन है ये और आंसर यहाँ पर सही हो जाएगा। देख सकते हो यहाँ पर बाल विकास का सिद्धांत पूछा है तो ये है कि विकास जो है, ठीक है, प्रबलन सॉरी परिपक्वन तथा अनुभव के बीच अनुक्रिया की वजह से घटित होता है। तो ए आंसर यहाँ पर हमारा सही है। तो डियर यही थे आज के हमारे क्वेश्चन, आपके कितने सही हुए हैं कमेंट में बताइएगा। So thanks for watching my video, do like share and subscribe my YouTube channel. Till then bye bye, रब राखा, जय भोलेनाथ।